दादा आई बाप रे बाप ना ये प्रिया में
नमस्कार, मेरा नाम प्रकाश है, आप Today Bihar News देख रहे हैं। देखिए, बिहार में जहरीली शराब का कहर देखने को मिल रहा है। जहरीली शराब पीने से कई जगहों पर लोगों की मौत हुई है। गोपालगंज के बाद बेतिया से बड़ी खबर निकलकर सामने आई। बेतिया में लगभग 10 लोगों की मौत जहरीली शराब पीने से हुई है और कहा जा रहा है कि प्रशासन पूरी तरीके से पूरे मामले की छानबीन में जुटी है और साथ ही प्रशासन की ओर से इस बात की पुष्टि भी की गई है कि लोगों की मौत शराब पीने से हुई है। लेकिन बिहार में बवाल मचा है। बिहार की नीतीश सरकार सवालों से घिरी है क्योंकि बिहार में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लिहाजा शराबबंदी वाले बिहार में किस तरीके से शराब पीने से लोगों की मौत हो रही है, ये सवालों से घिरा है। गोपालगंज में 17 लोगों की मौत 24 घंटे के अंदर हुई है जहरीली शराब पीने से। हालांकि प्रशासन की ओर से अब तक 9 लोगों के ही मौत की पुष्टि की गई। कहा जा रहा है कि सबों की मौत संदिग्ध परिस्थिति में हुई है। इस मामले की जांच पुलिस कर रही है, लेकिन जिस तरीके से जहरीली शराब का मामला सामने आया, कहीं ना कहीं सरकार सवालों से घिरी। और इस बीच नेता प्रतिपक्ष Tejashwi Yadav ने मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर बड़ा हमला बोला है। तेजस्वी ने Nitish Kumar के ड्रीम प्रोजेक्ट पर शराब सवाल खड़ा करते हुए सीधे तौर पे इस पूरे मामले के जिम्मेवार मुख्यमंत्री Nitish Kumar को ठहराया है। देखिए, तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। Tejashwi Yadav ने ट्वीट करते हुए मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर बड़ा हमला बोला है और तेजस्वी का ट्वीट आपको एक्सक्लूसिव Today Bihar News पर दिखा रहे हैं। तेजस्वी जो फिलहाल Delhi में और Delhi में बैठे इस बिहार में हुए जहरीली शराब कांड को लेकर नीतीश सरकार पर हमला बोला है। देखिए, लिखते हैं, मुजफ्फरपुर में 5 दिनों पूर्व जहरीली शराब से 10 मरे, कल और आज गोपालगंज में 20 लोग मरे, बेतिया में आज 13 लोग मरे। अधिकांश शवों को पुलिस बिना पोस्टमार्टम जला रही है। इन मौतों के जिम्मेवार क्या शराबबंदी का बेसुरा ढोल पीटने वाले मुख्यमंत्री सह गृह मंत्री Nitish Kumar नहीं है? उपचुनाव में मुख्यमंत्री श्री Nitish Kumar ji की सह पर उनके मंत्रियों और पुलिस प्रशासन ने स्वयं मतदाताओं के बीच शराब का वितरण किया। किस बात की शराबबंदी? इन मौतें का जिम्मेवार कौन है? बिहार में बीस हजार करोड़ की अवैध शराब तस्करी और समानांतर ब्लैक इकोनॉमी के सरगना सामने आकर इसका जवाब दे। मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर Tejashwi Yadav का यह बड़ा हमला। तेजस्वी ने कहा है कि किस बात की शराबबंदी है, इस मौत का जिम्मेवार कौन है? मुजफ्फरपुर पहले, फिर गोपालगंज, फिर बेतिया। मुजफ्फरपुर में 5 दिनों पूर्व ही 10 लोगों की मौत हुई। कल और आज गोपालगंज में कुल 20 लोगों की मौत हुई। बेतिया में 13 लोग मरे हैं और अधिकांश शवों को पुलिस बिना पोस्टमार्टम के ही जला रही है। कह रहे हैं तेजस्वी की शराबबंदी का बेसुरा ढोल पीटने वाले मुख्यमंत्री क्या इसके लिए जिम्मेवार नहीं है? उपचुनाव में मुख्यमंत्री Nitish Kumar की सह पर उनके मंत्रियों और पुलिस प्रशासन ने स्वयं मतदाताओं के बीच जाकर शराब के वितरण की है। तेजस्वी का बड़ा हमला। लेकिन इसके बाद देखिए, आरजेडी सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav ने भी इस मामले को लेकर हमला बोला है बिहार की नीतीश सरकार पर। देखिए, मुख्यमंत्री Nitish Kumar और केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार को भी निशाने पर Lalu Yadav ने अपने ट्वीट में लिया है। आपको तस्वीरें दिखा रहे हैं। Lalu Yadav ट्वीट करते हुए लिखते हैं, बिहार की नीतीश सरकार भाजपा ने, नीतीश भाजपा सरकार ने महंगाई, बेरोजगारी से जनता का दिवाला निकालने और निवाला छीनने के साथ ही गत सप्ताह जहरीली शराब पिलाने से 50 से अधिक लोगों की जान ली है। मुख्यमंत्री दो शब्द संवेदना के लिए भी प्रकट नहीं करेंगे क्योंकि उन, इससे उनके द्वारा संरक्षित शराब माफिया नाराज हो जाएंगे। Tejashwi Yadav और लालू प्रसाद यादव ने बड़ा हमला बोला है। Lalu प्रसाद यादव और Tejashwi Yadav फिलहाल Delhi में है, लेकिन बिहार में जब जहरीली शराब से चीख और पुकार मचा है, जगह जगह पर लोगों की मौत की खबर सामने आ रही है। गोपालगंज और बेतिया में कह सकते हैं कि दिवाली के दिन ही एक ओर जहां पटाखों की गूंज है, वहीं दूसरी ओर चीख और पुकार कोहराम मचा है। कई घरों में आज दीपक नहीं जलेंगे क्योंकि कई घरों के चिराग आज बुझ गए हैं। और Lalu प्रसाद यादव और Tejashwi Yadav ने सीधे तौर पे इसको लेकर मुख्यमंत्री Nitish Kumar पर निशाना साधा है और कहा है कि उनके संरक्षित शराब माफिया नाराज हो जाएंगे अगर मुख्यमंत्री कुछ कार्रवाई करेंगे, कुछ बोलेंगे। तो आप Today Bihar News के साथ बने रहें। धन्यवाद।